हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Physio पाठशाला में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं first rib का अटैचमेंट, उसकी mobility, हमने palpate करके कैसे चेक करनी है mobility, तो वो सब हम देखेंगे first rib के बारे में। क्योंकि first rib का इंपॉर्टेंस इसलिए है ये mobility चेक करने में। First rib पे हमारे बहुत हमारा मसल अटैचमेंट, जैसे स्केलेनी मसल अटैच होता है, तो उसके बीच में जो पासेज बनते हैं, मतलब बेसिकली टनल या कोई रास्ता वे बन रहा है, तो उसके बीच में हमारे वेसल्स, आर्टरी या नर्व सप्लाई हो रही है। कहाँ? नेक ब्रेकियल प्लेक्सस मान के चलो, वहाँ से कहाँ जा रहा है? अपर लिम्ब, ओके, या हमारे आर्म में। तो अगर वहाँ पे कुछ ट्रिगर पॉइंट या कुछ भी मसल स्पाज्म या स्टिफनेस, कुछ भी पैथोलॉजी आएगी कंडीशन उसमें, तो उससे क्या होगा, हमारा ट्रिगर होंगे पेन, एनीथिंग कुछ भी हो सकता है। तो mobility हमने किस चेक करनी है? First rib की। क्यों? स्केलेनी मसल को फाइंड आउट करने के लिए किस साइड टाइटनेस है। तो first rib की mobility चेक करने से हमें क्या फाइंड आउट हो जाएगा, स्केलेनी मसल का स्ट्रक्चर टाइट है या लूज है या ठीक है, ओके। क्योंकि राइट एंड लेफ्ट साइड अगर सिमेट्री होगी तो बेसिकली दोनों ठीक है, सिमेट्री नहीं होगी तो एसिमेट्री की वजह से किसी साइड दिक्कत आएगी। तो first rib का हम डिस्कस करते हैं एनाटॉमी, उसके बाद landmark and palpation, okay, let's see. तो फर्स्ट हम इस जो डायग्राम है इसमें हम चेक कर लेते हैं कि हमारा जो first rib कहाँ पर लोकेट होता है, ओके। तो हमारा this one clavicle, ठीक है, ये हमारा क्लेविकल है। जस्ट क्लेविकल के नीचे हमारा जो आगे फ्रंट एंटीरियर हमारा स्टर्नम का मैन्यूब्रियम, और जो पोस्टीरियर है वहां पर हमारा क्या है, टी वन का हमारा जो ट्रांसवर्स वाला पार्ट है। तो हमारा स्टर्नम के मैन्यूब्रियम से first rib जा रहा है और कहाँ अटैच हो रहा है, टी वन पर, ओके। तो हमने क्या चेक कर लिया कि मैं landmark क्या है, स्टर्नम पर चेक करना है, then उसके बाद कहाँ पर जा रहा है, टी वन पर, क्लियर। तो अब हमने इसको palpate, मेन तो ये तो landmark हो गया नॉर्मल के कहाँ पे है, बट इसको palpate करना कैसे आना है। Palpate तो सबसे पहले हमने फाइंड आउट करना है, स्टर्नम आप इजीली कर सकते हो साइड में। Then एक और चीज़ है, क्लेविकल के जस्ट नीचे से थोड़ा सा डीप प्रेस करके हम चेक करेंगे, ठीक है। पीछे से हमने इंपॉर्टेंट ये है कि हमने सबसे पहले सी सेवन पहचानना है। सी सेवन के लिए क्या होता है कि जब भी हम फ्लेक्शन करेंगे तो सी सेवन प्रोमिनेंस पार्ट होता है, prominence part spinous process, okay. But C से बट टी वन भी सेम होता है, दोनों में थोड़ा माइल्ड डिफरेंस है। तो हमने टी वन कैसे फाइंड आउट करना है, जब हम सर्वाइकल का mobility चेक करेंगे, मतलब फ्लेक्शन एक्सटेंशन, ओके, तो हमारा सी सेवन माइल्ड मूवेबल होगा और टी वन हमारा फिक्स्ड रहेगा। डिफरेंस हो गया, सर्वाइकल का मूवमेंट आएगा सी सेवन तक, बट टी वन फिक्स रहेगा। तो हमने टी वन कैसे पहचानना है कि टी वन फिक्स्ड है, सी सेवन का प्रोमिनेंस जो पार्ट है उसके जस्ट नीचे, क्लियर। तो हमने क्या करना है, ये हमने landmark ढूंढ लिया first rib का, this one and this one कहाँ पे है ये याद कर लिया हमने नॉर्मल कि landmark कहाँ पे, क्लेविकल के नीचे है, क्लियर। नेक्स्ट, अब इस रिम में, इस डायग्राम में हम थोड़ा ये चेक करते हैं कि कौन कौन से मसल आ रहे हैं। हमने टी वन पहचान लिया क्योंकि हमने पैल्पेट करना सीखना है। फर्स्ट मोबिलिटी कैसे चेक करेंगे, जब पैल्पेट, बोन मूव कैसे करेंगे, बाय मसल्स, क्लियर। तो मसल का चेक करना बहुत जरूरी है। हम कौन से मसल, बेसिकली स्कैलेनी मसल जो हमारा इंपॉर्टेंट है इसमें। ओके, दिस वन फिर से clavicle, this one first rib, ये हमेशा याद रखना, ऊपर क्लेविकल है नीचे उसके रिब है, ठीक है। ये हम लेटरल थोड़ा पार्ट से देख रहे हैं। उसके बाद ये हमारा स्केलेनी मसल के ग्रुप आ रहे हैं। अब ध्यान से देखो, जो हमारा first rib है उस पर हमारा एंटीरियर स्केलेनी अटैच हो रहा है कुछ पार्ट, मेनली कुछ फाइबर मीडियल और पोस्टीरियर के भी होते हैं, बट जो हमारा मेन मसल ग्रुप है जो यहाँ पर आ रहा है मोबिलिटी के लिए वो आ रहा है एंटीरियर सेरेटस एंटीरियर और इनके पार भी होते हैं, बट मेनली जो हमारा हम डिस्कस कर रहे हैं स्केलेनी मसल, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि क्यों इस ये एलिवेशन करवाती है जिसके थ्रू यहाँ पर दिक्कत आ सकती है। दिक्कत कैसे, अगर मान के चलो ये हमारा एंट्री स्केलेनी मसल टाइटनेस में आ गया या मसल स्पाज्म आ गया, तो मसल स्पाज्म या कुछ भी आ गया तो कॉन्ट्रेक्शन में जाएगा, कॉन्ट्रेक्शन में जाएगा उसकी वजह से जो ये पाथवे हैं जो स्पेस बन रहे हैं इनकी नैरोइंग होगी, नैरोइंग होगी तो उसकी वजह से हमारे जो स्ट्रक्चर पास हो रहा है नर्व वेसल आर्टरी, इनमें दिक्कत आएगी, इनकी वजह से हमारे आर्म में पेन हो सकता है या हमारा वीकनेस आ सकती है। क्लियर। इसके लिए हम स्केलेनी मसल का अटैचमेंट पढ़ रहे हैं, कहाँ पर हो रहा है हमारे रिब्स में। तो ये हमारा स्केलेनी मसल आ रहा है, ये हमारे first rib के वहाँ पे अटैचमेंट हो रहा है बेसिकली हमारा मीडियल साइड में। क्लियर। हमारे जो सर्वाइकल एरिया के बोन है वहाँ से हमारा आ रहा है स्केलेनी मसल और यहाँ पर अटैच हो रहा है। क्लियर। एंटी स्केलेनी। इस स्केलेनी मसल का फंक्शन क्या है, रिब्स को एलिवेट करना। ओके, मान के चलो ये हमारे दो रिब्स है, ठीक है, राइट एंड लेफ्ट, इनको ऊपर से मसल्स आ रहे हैं, ये मसल क्या करेंगे इस रिब को एलिवेट। अब देखो स्केलेनी मसल एलिवेट कब करेगी, है ना, एलिवेट करेगी कब, बेसिकली हम जब कुछ फंक्शन करेंगे, मान के चलो मैं ऐसे खड़ा हूँ, ठीक है, स्केलेनी मसल हम आइसोलेटेड ऐसे एलिवेट नहीं होगा, जब हम डीप ब्रीथ लेंगे, ओके, खुद से आप डीप ब्रीथ लो तो स्केलेनी मसल माइल्ड कॉन्ट्रैक्ट हो गए, कॉन्ट्रेक्शन आके हमारा इस first rib को एलिवेट करेगा, तो बेसिकली ब्रीथिंग मसल भी है। क्लियर। तो एलिवेट कब होगा, जब हम डीप ब्रीथ लेंगे। ओके, मान के चलो आप फ्लेक्शन कर रहे हो, माइल्ड एलिवेट होगा, पूरा नहीं, ठीक है, सॉरी एक्सटेंशन। और अगर आप डीप ब्रीथ करोगे तो हमारा ये first rib एलिवेट होगा थ्रू स्केलेनी मसल। क्लियर। ये अटैचमेंट हमने देख लिया, लोकेशन देख ली टी वन वाली, अटैचमेंट देख लिया। देन उसके बाद आगे देखेंगे कि इसका कहाँ पर क्या पार्ट है।
ओके, अब हमने स्केलेनी मसल भी देख ली, अटैचमेंट देख लिया, टी वन पहचानना सीख लिया कि कैसे टी वन प्रोमिनेंस वाला पार्ट है उसको हमने क्लियर आउट कर लिया। ये हमारा टी वन आ गया जहाँ पे इस इनकम आता है। तो अब यहाँ से हमने सबसे पहले दो हमने कहा, मान के चलो प्रो सिटिंग में बैठा है पेशेंट, ओके, आप पेशेंट के बिहाइंड मतलब पीछे से खड़े हैं, तो आपने क्या करा, पहले टी वन पहचाना। आप सुपाइन में भी पहचान सकते हो, बट सी से अगर, अगर आप प्रोन सॉरी सिटिंग में नहीं पहचान पा रहे तो आप सुपाइन इजीली रहेगा, ओके, टी वन पहचानने में। देन आपने टी वन फिक्स कर लिया, दिस वन टी वन, ठीक है। तो आपने क्या बोला था कि टी वन पे हमारा first rib आ रहा है एंटीरियर साइड से, क्लियर, ओके, दिस वन। अब हमने टी वन पहचान लिया, उसके बाद जब टी वन है उसके हमने ट्रांसवर्सली जाना है, यहाँ पे हमारे अंगूठा आ जाएगा, क्लियर। जैसे टी वन पहचाना, जस्ट उसके ट्रांसवर्स जाना है और अंगूठा रखना है, ठीक है। और जो आगे हमारे फिंगर्स हैंगे, इंडेक्स एंड मिडिल फिंगर, ये हमारे किस पर जाएंगे, जो हमारा क्लेविकल है जस्ट बिहाइंड उसके, मतलब क्लेविल, ये क्लेविकल है, इसके नीचे, इसके नीचे से हमारे क्या जाएंगे, टू फिंगर्स, और पीछे हमारे क्या है, ये थंब। तो ये palpation सीख लीजिए आप यहाँ इस डायग्राम के थ्रू, देन हम प्रैक्टिकल में भी डेमोन्स्ट्रेट करेंगे। तो ये थंब हमने ट्रांसवर्सली ले लिया टी वन के, और आगे हमारे दो फिंगर्स कहाँ गए, इस जिस पैटर्न में क्लेविकल के जस्ट नीचे, ओके, क्लियर। अब हमने यहाँ आगे क्या देखा, स्केलेनी मसल का पार्ट आगे आगे, देन उसके बाद हमने ये जब आगे फिंगर्स रखे, देन हमने ये वाला पोजीशन पल्पेट करना है। कहाँ से, एक सेकेंड, दिस वन, यहाँ से हमने पल्पेट करा, ठीक है। इस पल्पेट करने के बाद आप पेशेंट को बोलोगे कि डीप ब्रीथ करो, तो आपका जो थंब है ये मूव होना चाहिए, ठीक है। डीप ब्रीथ जब करोगे आपका थंब एंड आपके जो आगे से फिंगर्स हैं, तो ये हमारे जब डीप ब्रीथ करेंगे तो हमारा जो यहाँ पे first rib है ये एलिवेशन में जाएगा, जिसके थ्रू हमारा मूवमेंट आएगा। ये गया, जैसे मान के चलो ये first rib, मूवमेंट आया, ये एलिवेशन, ओके। देन जैसे रिलैक्स करोगे तो ये नीचे जाएगा डाउन। अगर ये ध्यान से सुनना, दोनों है first right and left, elevation हुए फिर डाउन हुए, क्या हो, palpation देख लेंगे, okay. First rib, deep breath, elevation, relaxation, exhale, down, clear. But अगर मान के चलो इस साइड के स्केलेनी मसल या मसल या सॉफ्ट टिश्यू टाइटनेस में है, तो क्या होगा, ये ऑलरेडी इससे थोड़ा एलिवेट रहेगा, तो जब हम डीप ब्रीथ करेंगे दोनों एलिवेशन में जाएंगे, क्लियर। लेकिन जब हम डाउन या मतलब एक्सेल करेंगे तो हमारा ये टाइटनेस वाला लेट से जाएगा या जाएगा नहीं पूरा प्रॉपर, क्लियर। ये एक्सेल ये पूरा गया, ये ऊपर अटक जाएगा। तो बेसिकली हमने सिमेट्री एसिमेट्री पहचान ली कि इस साइड में दिक्कत है जिसकी वजह से ट्रिगर आएगा, ठीक है। तो ये हमारे मोबिलिटी चेक करनी है first rib की, क्लियर।
इस पॉइंट से जहाँ पे इन्होंने प्रेशर कर रखा है, ठीक है, हमने यहाँ पे भी पैल्पेट करके हम पहचान सकते हैं। क्लियर, दिस वन, ये इंपॉर्टेंट है लैंडमार्क, ये लैंडमार्क हमारा इंपॉर्टेंट है। जो हमारा रिब्स है जस्ट उसके ऊपर से इन्होंने, हमने फिंगर डालना है और उसके नीचे से first rib है। ब्रीथ, ये हमारा एरिया जस्ट इसके नीचे से हमारे first rib है। आप खुद करके भी देखिए तो जैसे एलिवेट होगा तो आपको फील हो जाएगा फिंगर्स में, क्लियर। बट ये पैल्पेशन जो लैंडमार्क है इसको देख लेना कहाँ पे, क्लेविकल के जस्ट बीनीथ, और क्लेविकल के पोस्टीरियर साइड से डालना है ना कि एंटीरियर, क्लियर। और वो थंब वाला पोजीशन में क्लियर। ओके गाइस, तो बेसिकली first rib बहुत ईजी है ना, बहुत ईजी है पैल्पेट करना उसके मोबिलिटी को, बट लैंडमार्क हमेशा याद रखना टी वन वाला, ठीक है, उसके ट्रांसफर प्रोसेस पर जाना है और उसका स्केलेनी मसल का फंक्शन। और तो हमने क्या करना है, सिमेट्री एसिमेट्री चेक करनी है, जिसके थ्रू हमने चेक करना है कि किस साइड एसिमेट्री है, उस साइड का मसल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इसको ट्रिगर पॉइंट मिल रहे हैं या पेन एनीथिंग कुछ भी हो रहा है। तो हमने बेसिकली मोबिलिटी चेक करनी है first rib के। Okay guys, thank you.